Hello friends, last video में हमने पढ़ा था कि फिजिकल लेयर की वर्किंग क्या है, जो कि एक पार्ट है OSI model का। आज की वीडियो में पढ़ेंगे OSI model की सेकंड लेयर, जो कि है आपकी data link layer. So data link layer क्या काम करती है आपकी? हमने पढ़ा था फिजिकल लेयर में आपके बाइनरीज जनरेट हो रही थी आपके कम्युनिकेशन लिंक के अंदर, तो जो भी आपका कम्युनिकेशन लिंक हो वो आपकी बाइनरी जनरेट कर रहा था। अब इसके बाद आपका जो भी डेटा हो network के अंदर वो खाली बाइनरी की फॉर्म में ट्रेवल नहीं कर पाता। क्यों नहीं कर पाता? मैंने एक स्विच लिया यहाँ पे, अब स्विच के बिहाफ पे मैंने मल्टीपल डिवाइस कनेक्ट कर दिए, multiple computer, multiple laptop, PC connect कर दिए। अब ये PC, first PC data send करना चाहता है लास्ट पीसी को कोई। अब यहाँ से जैसे ही करंट जनरेट हुआ, मतलब 0 एंड 1 के फॉर्म में आपका डेटा गया, तो हो सकता है ये भी उस सेम टाइम पे कम्युनिकेशन कर रहा हो, तो 0 एंड 1 इसके भी इंटरसेप्ट करेंगे इसके साथ। तो इस केसेस में तुम्हारा डेटा करप्ट हो जाता है। क्यों हो जाता है? तुम्हारा डेटा बना होता है मल्टीपल बाइनरीज एंड बिट्स को मिलाकर। अब उनमें से अगर एक बाइनरी भी आपस में मिसप्लेस हो गई या फिर रिप्लेस हो गई, या फिर मैं कह देता हूँ ये बाइनरी लॉस हो गई network के अंदर, तो तुम्हारा कंप्लीट डेटा करप्ट हो जाएगा, नो मैटर वो कितने भी जीबी, कितने भी टीबी या व्हाटएवर कितने भी साइज का हो। करप्ट मींस ऐसी फॉर्म में चले जाना, ना तो वो ओपन हो सकती है, ना तो वो एडिट मॉडिफाई हो सकती है, ना ही वो रीसेंड हो सकती है। सो, उस फॉर्म को हम कहते हैं करप्ट। फॉर एग्जांपल, जब भी आप internet से कोई भी फाइल डाउनलोड करते हो तो, अ, इन बिटवीन जब वो डाउनलोड चल रहा होता है तो आपका अचानक से internet इंटरप्शन आ जाता है, या फिर मैं कह लूँ internet कट हो जाता है, तो वो फाइल दोबारा से रीट्राई मोड में चली जाती है। वहीं से वापस से रिज्यूम क्यों नहीं हो पाती? क्योंकि वो आपकी जो डाउनलोड हो रही थी वहां पे पैकेट लॉस हो चुके थे, वहां पे आपके बिट्स लॉस हो चुकी थी। सो दैट्स वाई आपका डेटा कंप्लीट, जितना भी डेटा हो रखा होता है डाउनलोड, वो करप्टेड फॉर्म में डाउनलोड होता है, जिसको आप दोबारा से यूज कर ही नहीं सकते। एक बार डाउनलोड करने के बाद आप उसे यूज कर ही नहीं सकते। तो Data-Link layer क्या करता है, हर एक बाइनरी की Data-Link layer प्रोवाइड करता है फ्रेमिंग। फ्रेमिंग किस लिए प्रोवाइड कर रहा है हर एक बाइनरी को? ताकि वो network के अंदर लॉस ना हो। ठीक है, तो हर एक बाइनरी को इस तरीके से फ्रेम में रखता है। अब फ्रेम में रखने के बाद हर एक बाइनरी को आइडेंटिफिकेशन चाहिए होगी कि वो कहाँ से आई है और कहाँ पर जाएगी lan network के अंदर। तो हर एक फ्रेम के साथ, पहले बाइनरी थे, अब ये बन चुके हैं फ्रेम, हर एक फ्रेम के साथ सोर्स या फिर मैं कह लूं सेंडर एंड रिसीवर का Mac address, MAC means media access address आपका अटैच करता है। मीडिया एक्सेस कंट्रोल आपका एक network इंटरफेस कार्ड मींस जिसके थ्रू आप network के थ्रू कनेक्ट होते हो, जैसे कि वाईफाई हो गया, ब्लूटूथ हो गया, LAN कार्ड हो गया, इन चीज की आइडेंटिफिकेशन होती है ताकि network तुम्हारे डिवाइस को आइडेंटिफाई कर पाए। जैसे कि अगर कोई राउटर आपके डिवाइस को आईपी एड्रेस दे रहा है तो राउटर को भी पता होना चाहिए कि मैंने किस डिवाइस को आइडेंटिफिकेशन दी है, अपनी आईपी एड्रेस दी है अपना। तो वो आपको आइडेंटिफाई किस बिहाफ पे कर पाता है, Mac address के बिहाफ पे। तो वही Mac address अटैच होता है हर एक फ्रेम के साथ। किस किस का Mac address अटैच होता है, सेंडर का भी Mac address अटैच होता है एंड रिसीवर का भी Mac address अटैच होता है हर एक फ्रेम के साथ, ताकि हर एक फ्रेम को आइडेंटिफिकेशन अपनी पता हो कहाँ से आए कहाँ पर जाएगा। अब कोई सा फ्रेम इसमें जल्दी भी पहुँच सकता है, कोई सा फ्रेम इसमें लेट भी पहुँच सकता है। तो थर्ड चीज ये क्या कर, काम करता है, हर एक फ्रेम का फ्लो कंट्रोल करता है network के अंदर कि हर एक फ्रेम एक सीक्वेंशियल वे में जाए, एक सीक्वेंशियल स्पीड में जाए, कांस्टेंट स्पीड में जाए। ऐसा ना हो कि पहले के तीन फ्रेम जल्दी पहुँच गए, लास्ट के फ्रेम आपके लेट पहुँच रहे, तो उस केसेस में आपका फिर से डेटा करप्ट हो जाएगा। तो ये तीसरी चीज क्या काम करता है, हर एक फ्रेम का फ्लो कंट्रोल करता है। एंड एट द लास्ट, पहले हमारा डेटा एक नॉर्मल बिट फॉर्म में था, फिर उसको फ्रेमिंग करवाई गई, फिर उसमें सेंडर एंड रिसीवर का Mac address भी अटैच किया गया। अब हो सकता है इस दौरान हमारे अंदर की बाइनरी ही करप्ट हो गई हो, तब लास्ट में ये प्रोवाइड करता है आपको एरर चेकिंग कि जो हमारा डेटा फ्रेम फॉर्मेट में जा रहा है वो एकदम करेक्ट जा रहा है या नहीं जा रहा है। तो ये लास्ट में इंश्योर भी करता है। तो हेल्पिंग डिवाइस क्या क्या काम करते हैं इस लेयर के अंदर? पहला डिवाइस हमारा LAN कार्ड। LAN कार्ड जो कि लोकल एरिया network में वायर्ड कनेक्शन बनाने में हेल्प में लिया जाता है, जैसे कि तुम्हारा जिसमें R J forty five port होता है आपका एंड ईथरनेट केबल जिसके साथ अटैच होती है वो आपका LAN कार्ड होता है। अब इस केस में आपका वाईफाई भी हो सकता है, उसके आगे लिखा होता है डब्ल्यू LAN. डब्ल्यू LAN मतलब वायरलेस लोकल एरिया network, जो कि आपका वाईफाई के बिहाफ पे कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है। ब्रिज, ब्रिज आपका पुराने टाइम में यूज में लिया जाता था दो अलग-अलग हब को एंड टू एंड कनेक्ट करने के लिए, वो आपका इस्तेमाल में लिया जाता था ब्रिज। ठीक है, detail video hub, bridge and all networking device की मैं सेपरेटली बना दूँगा OSI model के बाद। ठीक है, एंड स्विच आपका मल्टीपल डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए यूज में लिया जाता है, बट स्विच आपका बना किस लिए गया था, हब को रिप्लेस करने के लिए। जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने सीखा था कि हब आपका कर रहा था ब्रॉडकास्टिंग, क्योंकि हब आपका ना तो आईपी एड्रेस पे काम कर रहा था ना तो Mac address पे, सो दैट्स वाई हब आपका आइडेंटिफिकेशन कर नहीं पा रहा था, बट स्विच आपका आइडेंटिफिकेशन कर पाता है किस बिहाफ पे, Mac address के बिहाफ पे, तो दैट्स वाई स्विच आपका काम कर रहा है Data-Link layer पर।
स्विच को पता होता है कि मेरे किस पोर्ट के साथ कौन सा पीसी कनेक्ट है, Mac address की एंट्री वो अपने अंदर स्टोर रखता है, अपने एनवी रैम के अंदर स्टोर रखता है, नॉन नॉन वोलेटाइल रैम के अंदर। एंड प्रोटोकॉल कौन कौन से है? ARP and CDP. ARP की फुल फॉर्म है address resolution protocol. ARP network के अंदर नेक्स्ट डिवाइस को आइडेंटिफाई करने के लिए काम में लिया जाता है। देखो networking में किसी भी डिवाइस का कॉमन नेम जो कहलाता है वो आपका कहलाता है node, N O D E node. तो किसी भी नोड को आइडेंटिफाई करना हो कि मुझे नेक्स्ट नोड कौन सा है, मेरा नेक्स्ट किस नोड पे मुझे इंफॉर्मेशन सेंड करनी है, तो किसके थ्रू होएगा? एआरपी के थ्रू होएगा। फॉर एग्जांपल अगर मेरा फर्स्ट डिवाइस सेकंड डिवाइस को कोई डेटा भेजना चाहता है तो वो एआरपी के थ्रू, एआरपी प्रोटोकॉल के थ्रू वो डिवाइस आइडेंटिफाई कर पाएगा। बट आइडेंटिफाई अगर कर रहा है तो कोई ना कोई तो उसकी इंफॉर्मेशन स्टोर रख रहा होगा, तो वो जो इंफॉर्मेशन स्टोर रखता है वो रखता है आपका सीडीपी, सिस्को डिस्कवरी प्रोटोकॉल आपके इंफॉर्मेशन स्टोर रखता है नेक्स्ट डिवाइस की। होपफुली आपको पूरी वीडियो समझ आ गई होगी। अगर पूरी वीडियो में किसी भी तरीके का कैसा भी डाउट हो तो आप कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हैं वो भी आप कमेंट में बता सकते हैं। लाइक करें इस वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और और लोगों के भी नॉलेज गेन हो। एंड होपफुली अभी तक जो मेरा networking कोर्स है वो आपको अच्छा लगा होगा। आगे और अमेजिंग वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल एंड बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको कंटिन्यूसली अपडेट मिलते रहे हमारे इस कोर्स से related. Thanks for watching Techack.